दीप जिसका महल्लात ही में जले, चंद लोगों की खुशियों को लेकर चले, वो जो साए में हर मसलहत के पले, ऐसे दस्तूर को सुबह बेनूर को मैं नहीं मानता, मैं नहीं मानता। तुमने लूटा है सदियों हमारा सुकून, अब न हम पर चलेगा तुम्हारा फुसूं। चारागर दर्दमंदों के बनते हो क्यों, तुम नहीं चारागर कोई माने मगर, मैं नहीं मानता, मैं नहीं मानता। हबीब जालिब की ये पंक्तियां यूं ही नहीं याद आती हैं। विचार, दर्शन व किताबें काल और देश की सीमा से बाहर जाकर के मनुष्यता के पक्ष में खड़े होने के नाते हर दौर में मौजूद बनकर के उभरती हैं। वैसा ही एक व्याख्यान जो कभी दिया ही न जा सका, एक विचार जिसे मारने की कोशिश हुई, मगर वह विचार भारत देश की सामाजिक सांस्कृतिक क्रांति का अगुआ दस्तावेज बनकर उभर गया। एक ख्वाब जो आज भी अधूरा है, एक हकीकत जिसे हर हाल में पूरा होना है। सत्य को सत्य और असत्य को असत्य जानो, बुद्ध के इस वाक्य से शुरू वह व्याख्यान यह सवाल उठाता है कि इस देश की सबसे बुनियादी समस्या कौन सी है। जी हम बात कर रहे हैं डॉक्टर Ambedkar की सबसे प्रसिद्ध रचना जाति का विनाश पर। तो अभिवादन स्वीकार करिए डॉक्टर लक्ष्मण यादव का, और स्वागत है आपका kitabonkipathshala के इस खास एपिसोड में। 15 मई 1936 जब जाति का विनाश यानी Annihilation of Caste उस भाषण की किताब के रूप में मुद्रित प्रतियां भारतीय समाज में सामने आईं, उस वक्त का भारत कैसा था, उस दौर में भारत में क्या-क्या हो रहा था, जिस वक्त भारत के सभी कथित अगुआ राष्ट्र नेता केवल राजनीतिक सत्ता परिवर्तन के लिए दिन रात एक कर रहे थे, डॉक्टर Ambedkar सामाजिक परिवर्तन के लिए सोच रहे थे। जाति का विनाश, यह सवाल क्यों किसी और के लिए सबसे अहम सवाल नहीं बन पाता है? यानी जाति का विनाश डॉक्टर Ambedkar जैसे एक अछूत व्यक्ति को ही लिखना पड़ता है, यह उस जंग आजादी की पूरी संकल्पना के सामने एक चुनौती है।
बहस लंबी है कि नया भारत किसके गुलामी से आजादी के लिए बनाना था। बहस लंबी है कि उस नए भारत का विचार, उस नए भारत का दर्शन क्या होना था, वेदों, शास्त्रों, पुराणों पर निर्भर या बुद्ध, कबीर, रैदास, नानक, बिरसा, बाबा फरीद, ज्योतिबा phule, शाहू जी महाराज और डॉक्टर Ambedkar के सपनों का भारत होना था। इस सवाल का जवाब आज 21वीं सदी के युवाओं को भी सोचना होगा। तो इस सवाल के जवाब के बरक्स अगर हम एक सबसे प्रमुख किताब का जिक्र करें तो वह है जाति का विनाश। 21वीं सदी के युवाओं को यह किताब क्यों पढ़नी चाहिए? इस किताब में ऐसा क्या लिखा है जिसने उस दौर की पूरी राजनीति को झकझोर कर रख दिया और देश के सबसे बड़े अगुआ नेता इस किताब की मुखालफत में उतर गए? इस किताब में ऐसा क्या लिखा है डॉक्टर Ambedkar ने जो हर दौर में प्रासंगिक बन जाता है? इस किताब को आज हमारी पीढ़ी के युवाओं को क्यों पढ़ना चाहिए? मैं सबसे पहले इस किताब का एक सामान्य सा परिचय देना चाहता हूं कि इस किताब में असल में डॉक्टर Ambedkar ने सिलसिलेवार ढंग से क्या सवाल उठाया है। इस किताब में जिसे मैंने बताया कि जाति पात तोड़क मंडल, उसका लाहौर में एक अधिवेशन होना था। संत राम बीए ने उसके अधिवेशन की अध्यक्षता करने के दौरान डॉक्टर Ambedkar को उसमें भाषण देने के लिए, अध्यक्षीय वक्तव्य के लिए बुलाया था। जब यह पत्र भेजा गया, पूरा व्याख्यान भेजा गया, तो तमाम आपत्तियां हुई। इस व्याख्यान का बदलने के लिए दबाव डाला जाने लगा। डॉक्टर Ambedkar ने कहा कि एक कॉमा और फुल स्टॉप भी नहीं बदलूंगा, और अंततः यह भाषण नहीं दिया जा सका। और तब यह किताब आई और इस किताब का सिलसिलेवार ब्यौरा देखिए कि क्या था इस किताब में जिसने उस दौर के बड़े-बड़े लोगों को झकझोर कर रख दिया। इस किताब की शुरुआत डॉक्टर Ambedkar इस सवाल से करते हैं कि सम्मेलन की अध्यक्षता के लिए मैं क्यों अनुपयुक्त व्यक्ति हूं, यानी मेरा चयन गलत किया आपने। इसकी वजह बताते हुए डॉक्टर Ambedkar कहते हैं कि हिंदू मुझसे घृणा करते हैं, मुझे अपने बगीचे का सांप कहते हैं, और वही हिंदू मुझे कहते हैं कि मैं एक अवांछनीय व्यक्ति हूं। तो अगर मैं कोई ऐसी बात कहूंगा कि जाति का विनाश होना चाहिए तो उसे वो क्यों मानेंगे? और इसका विस्तार में वो उल्लेख करते हुए अपने इस पूरे व्याख्यान नुमा किताब की शुरुआत करते हैं। उसके आगे डॉक्टर Ambedkar कहते हैं कि आर्थिक सुधार के लिए सामाजिक सुधार क्यों जरूरी है। इसकी व्याख्या करते हुए डॉक्टर Ambedkar कहते हैं कि धर्म, सामाजिक स्थिति और संपत्ति, ये तीनों शक्ति या सत्ता का स्रोत होते हैं जो दूसरे की आजादी को नियंत्रित करते हैं। इसी संदर्भ में समाजवादियों से सवाल करते हुए डॉक्टर Ambedkar इस किताब में लिखते हैं कि सर्वहारा एक नहीं है, और जब सर्वहारा एक नहीं है, अलग-अलग हैं, तो फिर क्रांति कैसे होगी?
अगले पड़ाव पर इस किताब में डॉक्टर Ambedkar एक सवाल उठाते हैं, जाति सिर्फ श्रम का नहीं विभाजन नहीं, श्रमिकों का भी विभाजन है। और डॉक्टर Ambedkar इसको समझाते हुए कहते हैं कि व्यवसायों का भी स्तरीकरण है, यानी जो समाज बटा हुआ है वह जाति में बटा हुआ है और पेशे जो हैं उन पेशों का भी स्तरीकरण है, जो बेकारी, अकुशलता और तमाम तरह की नकारात्मकता को फैलाता है। यह पेशों को लेकर के जो तिरस्कार का भाव है, यह उन पेशों में जुड़े हुए लोगों के अंदर विरुचि पैदा करता है, दुर्भावना पैदा करता है, उन्हें अपने पेशे से भागने यानी पलायन करने की वजह बनाता है। और यह मार्क्स के अलगाव की थ्योरी से जुड़ता है डॉक्टर Ambedkar का यह सिद्धांत। मगर वामपंथी समाजवादियों से सवाल कहां कि ये, ये समझ क्यों किसी और किताब में नहीं आ पाई। अगले पड़ाव पर डॉक्टर Ambedkar लिखते हैं कि जिस नस्लीय शुद्धता का अस्तित्व ही नहीं, जाति उसे बनाए रख सकती है। और इस सवाल के आधार पर डॉक्टर Ambedkar यह कहते हैं कि वंश और रक्त की शुद्धता और पवित्रता पर हिंदू धर्म की जाति व्यवस्था टिकी हुई है और असल में यह जातियों की उत्पत्ति का सिद्धांत ही अवैज्ञानिक है, इसलिए शुद्धता निहायत वाहियात बात है। और इसे दूर करने के लिए रोटी बेटी का संबंध, अंतरजाति विवाह, ऐसे तमाम उपक्रम किए जाने चाहिए जिससे यह शुद्धता का कॉन्सेप्ट ध्वस्त हो। यह है जाति के विनाश में। अगले पड़ाव पर जाति का विनाश ये सवाल उठाती है कि जाति हिंदुओं को वास्तविक समाज या राष्ट्र बनाने से रोकती है। हाँ, आज तो 21वीं सदी के युवाओं को यह समझा दिया गया है कि जैसे ही कोई जाति शब्द का उच्चारण करे उसे ही जातिवादी घोषित कर दो। डॉक्टर Ambedkar 1936 में कह रहे थे यह जाति व्यवस्था ऐसी है जिसने हिंदुओं को वास्तव में एक समाज बनने या एक राष्ट्र बनने से रोक दिया है। इसे समझाते हुए डॉक्टर Ambedkar लिखते हैं कि हिंदू धर्म जातियों का समुच्चय मात्र है। हिंदू न ही एक समाज है और न ही एक राष्ट्र, क्योंकि जाति व्यवस्था साझेपन से रोकती है और साझापन विकसित न हो पाए तो न व्यक्ति का समूह एक समाज बन सकता है और न वह एक राष्ट्र बन सकता है। इसलिए जाति पर सवाल उठाते हैं डॉक्टर Ambedkar. डॉक्टर Ambedkar आगे एक महत्वपूर्ण सवाल उठाते हुए कहते हैं कि समाज विरोधी भावना जाति व्यवस्था का सबसे निकृष्टतम लक्षण है। ये जाति व्यवस्था दरअसल समाज विरोधी है, वह खेमे में बांट करके इस पूरे समाज को रखती है। आगे डॉक्टर Ambedkar लिखते हैं कि जाति आदिम जनजातियों की उन्नति और समावेशीकरण को रोकती है।
ये जो ट्राइबल्स हैं, जिन्हें आज की भाषा में हम कहें आदिवासी जनजातियां, इनको वो एक होने से रोकती है। डॉक्टर Ambedkar इस बात को समझाते हुए अपने इस पूरे लेख में ये कहते हैं कि वह भौगोलिक रूप से बहुत दूर है, वो राजनीतिक रूप से सक्रिय, उनको मुख्यधारा में नहीं शामिल होने दिया गया, उनकी भाषा, उनकी तहजीब, उनकी संस्कृति को आप नहीं जानते। आपकी जाति व्यवस्था एक बड़े तबके को, जो आदिवासी मूल निवासी तबका है, उसको एक समाज बनने से, एक राष्ट्र बनने से रोकती है। आगे डॉक्टर Ambedkar एक बिंदु और महत्वपूर्ण लिखते हैं कि उच्च जातियों ने निम्न जातियों को निम्न बनाए रखने की साजिश रची और उस साजिश का परिणाम है जाति। इस किताब के ये सूत्र वैज्ञानिक, तार्किक और दार्शनिक स्तर पर पूरे भारतीय सांस्कृतिक वांग्मय की परत दर परत बखिया उधेड़ रहे थे। आगे डॉक्टर Ambedkar एक अगले बिंदु में लिखते हैं कि जाति ने हिंदू धर्म को मिशनरी धर्म बनने से रोक दिया। आज भी आपके सामने एक नफरत का पाठ पढ़ाया जाता है ना कि फला ने फला को धर्मांतरण करा करके पहले वो इस धर्म में थे फिर उस धर्म में बना लिया। डॉक्टर Ambedkar पूरे हिंदू धर्म पर एक सवाल उठाते हैं कि आप एक मिशनरी धर्म बन ही नहीं सकते थे क्योंकि आपके यहां जाति थी, और अगर आपके यहां धर्मांतरण होता तो धर्मांतरित व्यक्ति को हिंदू धर्म में किस जाति में आप रखते? यह सबसे अहम अहम सवाल था। इसलिए जाति की सदस्यता ही नहीं मिलती, क्योंकि डॉक्टर Ambedkar कहते हैं कि भारत के हिंदू धर्म में जाति एक बंद समूह है, क्लोज ग्रुप है, और क्लोज ग्रुप में आवाजाही बंद है, तो फिर आप एक मिशनरी धर्म भी नहीं हो सकते। तो जो हिंदू राष्ट्र, हिंदू धर्म बनाए जा रहे हैं, अगर वाकई वो हिंदू धर्म और हिंदू राष्ट्र बनाने की माहिती है तो उनके लिए भी डॉक्टर Ambedkar समझा गए हैं कि जाति खत्म करो। आगे डॉक्टर Ambedkar ने लिखा कि जाति ने हिंदुओं को परस्पर सहयोग, विश्वास और बंधुता की अनुभूति से वंचित कर दिया। आसान भाषा में मैं एक बात इसको समझाऊं कि अगर कहीं एक समूह पर कोई हमला होता है तो उस समूह पर बचाने के लिए पूरा समूह खड़ा हो जाता है, व्यक्ति का बचाव समूह करता है। लेकिन जाति ने हिंदुओं को आपस में एक समूह, बंधुता और विश्वास की अनुभूति ही पैदा नहीं होने दिया। जाति पर हमला होगा तो जाति बचाने शुरू हो जाएगी, लेकिन दरअसल हिंदू कोई आइडेंटिटी ही नहीं है। यह है इस पूरे लेख का मूल। आगे डॉक्टर Ambedkar कहते हैं कि हर प्रकार के सुधारों को रोकने के लिए जाति ताकतवर हथियार बना दी गई, इसलिए जाति को सभी तरह के सुधारों को दमित करने के लिए एक टूल के रूप में इस्तेमाल किया गया। और आप देखिए ना, कहां जाति तोड़ने के लिए कोई समाज में काम हो पाया। आगे इसी को समझाते हुए डॉक्टर Ambedkar लिखते हैं कि जाति लोक भावना, लोक विचार और लोक उदारता का विनाश कर देती है।
इसका मतलब समझिए, अपनी जाति वाला सबसे अच्छा, बाकी जाति वाले सारे बुरे। अपनी जाति का हित साध कर क्या हिंदुओं ने देश के साथ गद्दारी नहीं की? इतना कठिन सवाल 1936 में पूछने वाले नायक का नाम था डॉक्टर Ambedkar. आगे वो क्या लिखते हैं कि मेरा आदर्श स्वतंत्रता, समानता और बंधुत्व पर आधारित समाज है। नफरत सामाजिक न्याय के किसी भी पुरोधा के आपको नहीं मिलेगी। इस किताब को जिसका आदर्श बताया गया कि स्वतंत्रता, समानता और बंधुत्व, उस पर आधारित एक समाज बनाना हमारा मकसद है, तो उसे आपने क्यों स्वीकार नहीं किया? दौड़ की प्रतिस्पर्धा है। असमान लोगों को समान करने के लिए असमानता का ही सिद्धांत होगा, न कि मेरिट का। डॉक्टर Ambedkar इस बात को समझाते हुए कहते हैं कि अगर गैर बराबरी समाज में है तो गैर बराबरी वाले समाज को बराबरी तक लाने के लिए सकारात्मक भेदभाव की नीति अपनानी पड़ेगी और इसके लिए आरक्षण का उन्होंने प्रावधान किया। डॉक्टर Ambedkar इस पूरे लेख रूपी किताब में यह कह रहे हैं कि आर्य समाजियों का चातुर्वर्ण जाति के पुराने ठप्पों को कायम रखता है। आर्य समाजियों का चातुर्वर्ण, आर्य समाजी लोग चतुर्वर्ण व्यवस्था को मानते हैं और जाति को तोड़ने की बात करते हैं। कितना बारीक तर्क पकड़ते हैं डॉक्टर Ambedkar. और उसके उदाहरण में वो कहते हैं कि शंभूक के बहाने शूद्रों और साथ ही महिलाओं के सवाल पर आप क्या कहेंगे? चातुर्वर्ण शूद्रों के लिए निकृष्टतम व्यवस्था होगी, इस किताब की मूल संकल्पना है। आप वर्ण व्यवस्था को मान रहे हैं और जाति खत्म करने की बात कर रहे हैं। मालिक और नौकर की व्यवस्था है या वर्ण व्यवस्था? दुनिया के कई देशों में सामाजिक क्रांतियां हुई, मगर भारत में क्यों नहीं हुई? क्योंकि यहां जाति है। यह वाक्य है डॉक्टर Ambedkar का इस किताब में। अब आप समझिए ना कि यह कितना बड़ा दर्शन है जो आज भी मौजूद है। आगे डॉक्टर Ambedkar कहते हैं कि चातुर्वर्ण उतनी ही पुरानी है जितना वेद है, और इसीलिए वो अपना पूरी ऊर्जा वेदों से लेते हैं। हिंदुओं के बीच जाति गैर हिंदुओं की जाति की तरह नहीं है। यह बात डॉक्टर Ambedkar इसे समझाते हुए बड़ी ही पुख्ता तरीके से कहते हैं कि अगर आपसे कोई पूछता है तो आप कहते हैं मैं हिंदू हूं, तो सामने वाला आपके इतने ही जवाब से संतुष्ट नहीं हो जाता। जब तक कि वह आपकी जाति न जान ले, वो आपके परिचय को पूरा नहीं मानता। 1936 में Ambedkar लिख गए। 2021 में खड़े युवाओं से मैं एक सवाल पूछता हूं, क्या आज आपके साथ यह नहीं होता? आपके परिचय में क्या आपकी जाति अहम नहीं हो गई? आगे डॉक्टर Ambedkar कहते हैं कि जाति के विनाश की वास्तविक कुंजी शास्त्रों को अस्वीकार करना है।
शास्त्रों को अस्वीकार करना। डॉक्टर Ambedkar इसे समझाते हुए कह रहे हैं कि आप जाति की नींव पर कोई भी इमारत खड़ी नहीं कर सकते, आप राष्ट्र का निर्माण नहीं कर सकते, नैतिकता नहीं रच सकते। जाति की नींव पर जो भी इमारत रची जाएगी उसमें दरार पड़ ही जाएगी। पहले उपजातियों को खत्म करना होगा, अंतरजातीय भोजन करना होगा, अंतरजातीय विवाह की बात करनी होगी, तब जाकर के जाति व्यवस्था टूटेगी। डॉक्टर Ambedkar जाति के विनाश में जाति के विनाश के क्रमवार आयोजन, क्रमवार नीतियों और क्रमवार कार्यक्रमों की बात कर रहे हैं। और डॉक्टर Ambedkar कह रहे हैं कि जाति एक धारणा है, एक मानसिक स्थिति है, इसलिए जाति खत्म करने के लिए मन स्थिति बदलनी होगी, सोच बदलनी होगी। लोग जाति का पालन इसलिए करते हैं क्योंकि वह गहरे रूप से धार्मिक हैं। इसलिए असली इलाज है शास्त्रों की पवित्रता में विश्वास को खत्म कर देना। शास्त्र नहीं रहेंगे तो लोग अपने आप अंतरजातीय खाना, अंतरजातीय विवाह करना शुरू कर देंगे। इसके लिए आप अगर किसी को दबाव डालेंगे तो दिखावा के लिए अंतरजातीय विवाह भी होने लगेगा, अंतरजातीय खाना भी होने लगेगा, लेकिन जाति नहीं टूटेगी। 1936 में जिस खतरे का संकेत डॉक्टर Ambedkar कर रहे थे, क्या आज हम उसे नहीं देख रहे? आज हमारी थाली में खाया जाएगा और दोस्त बनाए जाएंगे, घर में सबको आने जाने दिया जाएगा, अब बर्तन अलग नहीं होगा, जाति के नाम पर सब कुछ दिखने वाला खत्म हो जाएगा, लेकिन अब जाति भीतर से काम करना शुरू कर देगी। ये डॉक्टर Ambedkar उसी समय लिख गए थे। आगे डॉक्टर Ambedkar कहते हैं कि जाति व्यवस्था में आंतरिक सुधार वास्तव में असंभव है। लोगों से जाति खत्म करने को कहना उनकी मूलभूत धारणा के विरोध में जाता है। जाति दैवीय है, इसलिए हिंदू उसे नहीं छोड़ेगा। ब्राह्मण इस काम की अगुवाई करे, मगर वह नहीं करेगा, और ना आज तक उसने किया, क्योंकि ब्राह्मण इस पूरी जाति व्यवस्था का सबसे ज्यादा लाभ लेने वाला तबका है। भारत में बौद्धिक वर्ग का मतलब ब्राह्मण है। और इसी बिंदु में डॉक्टर Ambedkar समझाते हुए कहते हैं कि बौद्धिक तबके का काम यह होता है कि वह पूरे समाज के नब्ज को पकड़ता है, समाज को बदलने के लिए समाज को समझाता है और बड़े सामाजिक सांस्कृतिक आंदोलन की अगुवाई करता है। भारत में पढ़ने लिखने, शिक्षा दीक्षा सबका मौका किसके पास था? ब्राह्मण के पास। जाति व्यवस्था का सबसे ज्यादा लाभ किसने लिया? ब्राह्मण ने। बौद्धिक वर्ग भारत का कौन था? ब्राह्मण था। लेकिन ब्राह्मणों ने कभी भी ऐसा कोई आंदोलन खड़ा नहीं किया, और जो खड़ा किया उसकी मुखालफत उसी ब्राह्मण तबके में सबसे ज्यादा की गई। इसलिए आंतरिक सुधार जाति व्यवस्था में नहीं हो सकता। किसी भी सुधारक या तर्कपूर्ण आह्वान को अभी तक सफलता नहीं मिली। इसके उदाहरण में डॉक्टर Ambedkar ये वाक्य लिख रहे हैं। वो क्या लिख रहे हैं कि जाति एक बुद्ध विरोधी चीज है, इसलिए उसे हिंदू छोड़ दें।
यह सामाजिक व्यवहार है, इसलिए इसे नहीं छोड़ेंगे। रामानुज, कबीर का जिक्र करते हुए डॉक्टर Ambedkar तर्क शक्ति और नैतिकता जैसे शक्तिशाली हथियारों से समाज परिवर्तन की बात करते हुए इस बिंदु में एक्सप्लेन कर रहे हैं, अपनी बातों को समझा रहे हैं। और वह कह रहे हैं कि इसका इस्तेमाल हिंदुओं ने नहीं किया। कबीर, रैदास, पलटू, दादू, भीखा साहब, नानक साहब, बाबा फरीद, इनको कहां माना आपने? डॉक्टर Ambedkar आगे कह रहे हैं कि जात व्यवस्था को कहीं से भी भंग करना चाहते हैं तो वेदों और शास्त्रों में डायनामाइट लगाकर उड़ा देना होगा। आगे डॉक्टर Ambedkar लिख रहे हैं इस किताब में कि जाति के विनाश से धर्म के सच्चे तत्वों का विनाश नहीं होगा। और वो एक सवाल पूछते हैं कि हिंदू धर्म क्या है, और हिंदू धर्म क्या है, इस, इसकी बात को समझाने हुए, समझाते हुए डॉक्टर Ambedkar कह रहे हैं कि हिंदू धर्म दरअसल कोई धर्म है ही नहीं। हिंदू धर्म असल में एक धर्म नहीं है। क्या यह सिद्धांतों का एक समुच्चय है या नियमों का एक संहिता, जैसा कि वेदों और स्मृतियों में विहित है? हिंदू धर्म बलिदान से संबंधित राजनीतिक, सामाजिक और स्वच्छता से संबंधित नियमों और निर्देशों के एक समुच्चय के अलावा कुछ भी नहीं, जिसमें सब कुछ एक दूसरे से गुथा हुआ है। हिंदू जिसे धर्म कहते हैं वह आदेशों और निर्देशों की एक भीड़ के अलावा कुछ नहीं है। आध्यात्मिक सिद्धांतों जो सत्य और सच्चे अर्थ में सार्विक होते हैं, जो सभी नस्लों पर, सभी देशों पर, सभी समय में लागू होते हैं, के रूप में धर्म इन आदेशों निर्देशों में नहीं पाया गया। इसलिए हिंदू धर्म दरअसल हिंदू है ही नहीं। सरल शब्दों में कहा जाए तो जिसे हिंदू धर्म कहते हैं वह वस्तुतः कानून है। सर्वोत्तम एक वर्ग नैतिकता का कानूनी रूप है। साफ साफ कहूं तो आदेशों निर्देशों की एक संहिता को मैं धर्म करने कहने से इनकार करता हूं। जब तक लोग इसे धर्म समझेंगे वे इसे बदलने के लिए तैयार नहीं होंगे, क्योंकि धर्म की धारणा सामान्य तौर पर परिवर्तन की धारणा के साथ जुड़ी नहीं होती, लेकिन कानून की धारणा परिवर्तन की धारणा के साथ जुड़ी होती है। और जब लोगों को पता चलेगा कि जिसे धर्म कहा जा रहा है वह वास्तव में कानून है, पुराना और आदिम समाज का, तो वो परिवर्तन के लिए राजी हो जाएंगे, क्योंकि लोग जानते हैं कानून बदला जा सकता है और हिंदू धर्म एक कानून है। अगले बिंदु में वो कहते हैं कि पुरोहित का पद वंशानुगत नहीं, योग्यता पर आधारित होना चाहिए। एक मानक पुस्तक, पुजारीगिरी को समाप्त किया जाए, एक मानक पुस्तक बनाई जाए, इसकी कानूनी निगरानी की जाए, सरकारी कर्मचारियों की तरफ पुजारियों की भी नियुक्ति की जाए। इतने महत्वपूर्ण बातों को वो कह रहे हैं कि आप एक धर्म यानी पूरे तंत्र को धर्म की किताब में जकड़ चुके हैं, इसको खत्म करना चाहिए। आगे डॉक्टर Ambedkar कहते हैं कि यदि हिंदू समाज को प्रगति करनी है तो उसकी परंपरा में विकसित होने की क्षमता होना चाहिए, जो कि हिंदू धर्म में नहीं है।
उसके आगे वो समझा रहे हैं कि यह संघर्ष तो आप लोगों का है, मैंने तो हिंदू धर्म छोड़ने का फैसला कर लिया। और यहां जाकर के ये पूरी किताब खत्म होती है। और इसको समझाते हुए इस किताब के आखिरी में डॉक्टर Ambedkar जो बात लिख रहे हैं वो ये समझाना चाह रहे हैं कि आप एक बेहतर समाज कब बनेंगे? जब आप अपने समाज की सबसे बुनियादी बीमारी को ठीक करने की कोशिश करेंगे। तो आज 21वीं सदी में उस समय डॉक्टर Ambedkar जाते जाते कह रहे हैं कि ये विचार एक ऐसे आदमी के हैं जो न कभी भी सत्ता का औजार रहा, न महानता का चौटुकार रहा। आखिरी लेख का आखिरी हिस्सा यहां पर डॉक्टर Ambedkar का, ये विचार एक ऐसे आदमी के हैं जिसका लगभग संपूर्ण सार्वजनिक प्रयास गरीबों और पीड़ितों की स्वतंत्रता के लिए एक सतत संघर्ष का है और जिसे एकमात्र पुरस्कार राष्ट्रीय पत्र पत्रिकाओं और राष्ट्रीय नेताओं द्वारा मिथ्या अभियोग और गाली गलौज की वर्षा के रूप में मिला है। किसी अन्य कारण से नहीं, बल्कि सिर्फ इसी के लिए कि मैं उनके साथ मिलकर यह चमत्कार, और इसे मैं हाथ की सफाई नहीं करूंगा, करने से इनकार करता हूं कि पीड़ितों को अत्याचारी का स्वर्ण देकर आजाद किया जा सकता है और गरीबों को अमीरी का स्वर्ग देकर आजाद, धन देकर आजाद किया जा सकता है। डॉक्टर Ambedkar कह रहे हैं जब तक आप जाति का विनाश नहीं करेंगे आप एक मुकम्मल समाज नहीं बनेंगे, आप एक मुकम्मल राष्ट्र नहीं बनेंगे। डॉक्टर Ambedkar इसे ही एक राष्ट्रीय काम मानते हैं। सबसे बड़ी देशभक्ति अगर कोई है तो 21वीं सदी में भी जाति को खत्म करने का मिशन यह सबसे बड़ा राष्ट्रवाद है। और डॉक्टर Ambedkar इस राष्ट्रवाद के लिए कहते हैं कि स्वराज पाने से ज्यादा मुश्किल काम है, लेकिन स्वराज पाने से ज्यादा जरूरी काम है। भारत आजाद हो गया, भारत को स्वराज मिल भी गया, लेकिन भगत सिंह जिसे कहते थे कि अगर इसे नस्ली टिप्पणी की क्वेश्चन मार्क के साथ कहा जाए कि काले अंग्रेजों का शासन आ गया, गोरे अंग्रेज चले गए। हमने जाति को खत्म करने का मिशन ही खत्म कर दिया और जाति को अब छिपाया जाएगा, जिसके लिए राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ सामाजिक न्याय की बजाय सामाजिक समरसता जैसी बात करेगा। समरसता यानी जाति बनी रहे, आप सब अपनी अपनी जाति को पालन करते रहें, लेकिन ऊपर से सब दिखने में एक हो जाए। जाते जाते आपसे यही कहूंगा, क्या यह किताब हर घर में नहीं होनी चाहिए? क्या आज देश के हर नागरिक का जिम्मेदारी यह नहीं है कि वह जाति खत्म करने की मुहिम में शामिल हो? क्या इस देश के दलितों, पिछड़ों, आदिवासियों के साथ साथ इस देश के सवर्ण तबके को भी, इस देश के नौजवानों को भी जाति खत्म करने का एक बड़ा व्यापक मुहिम नहीं छेड़ना चाहिए? samajiknyaykipathshala आपसे ये सवाल कर रही है। samajiknyaykipathshala ये सवाल कर रही है कि अगर आपने अब तक के सारे बिंदुओं को सुने हैं तो एक सवाल अपने आसपास की सत्ता, शासन और व्यवस्था से पूछिए कि अगर यह सवाल इस पूरी किताब में एक शब्द भी किसी के लिए नफरत का नहीं है, इस पूरी किताब में एक शब्द भी किसी को तोड़ने के लिए नहीं है, एक समाज को समाज बनाने के लिए है, एक देश को देश बनाने के लिए है, एक राष्ट्र को राष्ट्र बनाने के लिए है। फिर इस किताब को पाठ्यक्रमों में क्यों शामिल नहीं किया गया? इस किताब को घर घर क्यों नहीं पढ़ाया गया? इस किताब को सब बेडरूम में बैठ करके इस पर मां बाप अपने बच्चों से चर्चा क्यों नहीं की? जाते जाते इन सवालों पर विचार करिएगा। तो आज की samajiknyaykipathshala के किताबों की पाठशाला वाले सेगमेंट में हमने बात की जात का विनाश पर। आपको ये बातचीत कैसी लगी कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। आपके सुझाव और सलाह आमंत्रित हैं। अगर आपको ये बातें अच्छी लग रही हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। इसे लोगों तक पहुंचाइए अगर आपको लगता है कि इसे पहुंचाना जरूरी है तो। बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद।